हेलो फ्रेंट्स हमारी इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम उन्बॉक्सिंग करेंगे फिलिप्स एलेडी बल्ब की इस एलेडी बल्ब को मैंने खरीदा है अगर आप इस एलेडी बल्ब को खरीदना चाहते हैं तो मैं डेस्क्रिप्स उन्बॉक्स में लिंक दे दोगा आप वहां से जाकर खरीज सकते हैं तो चली अन्बॉक्सिंग सुरू करते हैं जाले जाले भी जाले बल्ब करते हैं तो जाले ने पुली अगरा है तरीके से मेजर नहीं से प्रेक किया तो यह रहा हमारा इस साइड करते हैं तो यह रहा हमारा फिलिप्स एड़ी बंद जैसा कि आप देख पा रहे हैं तो यह हमारा इस साइड करते हैं अब बात करते हैं फिलिप्स एड़ी बल्विकी फ्रेंड इसका पूरा नाम है फिलिप्स स्टेलर ब्राइट और यह 20 वाट का बल्व और इसका मुड़े नमर है बी 22 इसलिए इसे भी बहार निकाल देखेंग इसलिप्स ए रहां मारा बल्व कि देख सकते हैं ऐसे फिलिप्स के लिड़ी बल्व अब बात कर लिते हैं इस LED बल्ब की कुछ फीचर और कुछ अन्य फीचर की तो यह जो LED बल्ब आप देख रहे हैं यह बना हुआ है आपका पॉली कार्बोनेट का और इसका वीट जो है 91 ग्राम का इसका वीट है मतलो 91 ग्राम है अब इसे कुछ फीचर की बात जहां तक करें तो इसमें नो फिलिक्रिंग देखने को मिल जाती है यह वीजिवल फिलिक्रिंग होता क्या है आप नॉर्मल बल्ब कुछ अब देखते कि एक स्कुराम के लिए ठीक नहीं होते है तो कमपनी ने इसे ध्यान में रखकर के वा lukको आन बनाया हुआ है और इसमें सेंट अब को मिल जाता है कि एक ग्लेयर रिडक्शन तो ग्लेइर रिडक्शन होता क्या है एक चमक को कम करता है जब बलब एक बहुत ज़्याद़ भूत चमक उत्पन होता है इसे क्या एक अच्छा लाइट आपको प्रोवाइट कर देता है मतलब एक कमफोर्टेबल ब्राइट ने इस आपको प्रोवाइट करता है और नेक्स्ट फीचर कि इसकी बात करें तो एक एनर्जी सेविंग है फिलिप्स ने कहा हुआ है कि इस बल्ब आपका 40% जो है आपका इनर्जी सेव करेगा 40% मतलब 40% अगर माल लेजिए आपका पहले बिजली बिलाता था इस बल्ब को अगर यूज करते हैं तो मतलब 100 रुपे बिजली बिलाता है तो समझे लेजिए कि 40% क्या हो जाएगा उसमे कमी देखने को मिलेगी मतलब 40 रुपे कम हो जाएगा साट रुपे भी लाएगा ठीक है और सबसे खास बात है कि यह लोंग लास्टिक है मतलब इसका लाइफ जो है बहुत ही अच्छा है तब कंपनी ने कहा है कि यह 15,000 आवर मतलब 15,000 घंटे इसका लाइफ आपको देखन लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी सेर करें तो थेंक यू थेंक यू पर वाचिन